आप देख रहे हैं Khabar Ujagar. अब हर खबर होगी उजागर।
जिले में जर्जर सड़कों के निर्माण और मरम्मत को लेकर कलेक्टर श्रीमती रानू साहू ने आज कलेक्टर सभा कक्ष में सड़क निर्माण से जुड़े विभागों की अहम बैठक ली। पुलिस अधीक्षक अभिषेक मीणा भी इसमें शामिल हुए। बैठक में जिले में निर्माण के लिए प्रस्तावित सड़कों की सड़कवार समीक्षा की गई। बैठक में प्रमुख रूप से सड़कों के निर्माण किस स्तर पर हैं और किन कारणों से ये कार्य प्रभावित हो रहे हैं, इन सब की विस्तार से समीक्षा की गई। कलेक्टर रानू साहू ने कहा कि अब चूँकि बारिश थम चुकी है, सड़कों के मरम्मत और निर्माण का काम पूरी तेजी से शुरू किया जाए तथा काम फील्ड में नजर आना चाहिए। उन्होंने कहा कि अब सड़क निर्माण की नियमित रूप से मॉनिटरिंग की जाएगी तथा हर पंद्रह दिन में समीक्षा की जाएगी। उन्होंने कहा कि जिले के प्रमुख मार्गों रायगढ़ से घरघोड़ा होते हुए धर्मजयगढ़ तथा लेलुंगा खरसिया से छाल होते हुए धर्मजयगढ़ मार्ग के निर्माण और मरम्मत को प्रमुखता से शुरू करने के निर्देश दिए। उन्होंने भू अर्जन फॉरेस्ट क्लियरेंस तथा दूसरे तकनीकी कारणों के आधार पर अगर कहीं दिक्कत आ रही तो उसकी पृथक से जानकारी बनाकर कार्य योजना में उल्लेख करने के निर्देश दिए, जिससे उन समस्याओं का त्वरित निदान कर निर्माण का कार्य नियमित रूप से किया जा सके। कलेक्टर श्रीमती साहू ने सड़कों के निर्माण कार्य में तेजी से साथ गुणवत्ता का भी पूरा ख्याल रखने के निर्देश विशेष रूप से दिए, जिससे इस मार्ग पर पड़ने वाले ट्रैफिक दबाव के अनुसार लंबे समय तक चलने वाली सड़कें तैयार हों।